Good evening everybody. आज हम अपनी एग्जाम अवेयरनेस सीरीज में एक और सेशन लेके आ रहे हैं जिसमें हम आ, बहुत सारे प्राइवेट Olympiads के बारे में बात करेंगे। और आज हम स्पेसिफिकली जिस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात कर रहे हैं, मैं उसका नाम ले देता हूँ यहाँ पर, SOF के बारे में बात कर रहे हैं। SOF एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम बोलते हैं SCIENCE OLYMPIAD FOUNDATION, जिसका गुड़गांव में ऑफिस है और ये बहुत सारे प्राइवेट Olympiads कराती है। और आज हम उन एग्जाम्स को कवर करेंगे जो SOF कराती है। तो आइए, काफ़ी पॉपुलर एग्जाम्स हैं SOF के। तो जैसे मैंने बताया कि SOF एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें बहुत सारे एकेडमिशियन, साइंटिस्ट, मीडिया पर्सनालिटीज़ हैं और जो इस जो इसमें काम करते हैं। और पिछले पंद्रह, दस पंद्रह सालों में इन्होंने काफ़ी अच्छा नाम कमाया है। और इसके जो फ्लैगशिप एग्जाम्स हैं, international social science studies Olympiad, international national cyber Olympiad, NCO जिसको हम बोलते हैं, ये भी काफ़ी पॉपुलर Examination है। NCO जो काफ़ी पॉपुलर Examination है, ये भी बहुत पॉपुलर एग्जाम है। और SCIENCE OLYMPIAD ये भी बहुत पॉपुलर एग्जाम है। मैथ्स Olympiad जिसको इंटरनेशनल Mathematics बोलते हैं, ये भी बहुत पॉपुलर है। इंग्लिश Olympiad ये भी काफ़ी पॉपुलर है और IJ को भी चल रहा है। लेकिन ये तीन चार एग्जाम्स हैं जो काफ़ी पॉपुलर है, NCO, NSO, IMO और IEO। ये अलग अलग स्ट्रीम के एग्जाम्पल है। जो NCO है ये साइबर एप्टीट्यूड चेक करता है, SCIENCE OLYMPIAD आपकी साइंस की नॉलेज चेक करता है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो आती है। मैथ्स Olympiad प्राइमरली Mathematics के ऊपर फोकस करता है, इंग्लिश Olympiad इंग्लिश के ऊपर फोकस करता है। और एलिजिबिलिटी क्लास वन से लेकर टेंथ ट्वेल्थ तक कोई भी बच्चे अपीयर कर सकते हैं, ठीक है। और जो टॉप फाइव परसेंट बच्चे होते हैं class wise who appear for the first level exam, वो सेकंड स्टेज के लिए क्वालिफाई होते हैं। और zonal wise twenty five rank holders मिलती है। और ये भी एक दिया हुआ है कि class topper from each participating school at least ten student from a class. तो मतलब अगर आपकी क्लास में, आप किसी स्कूल में, एक्स स्कूल में आपकी क्लास सिक्स में से पाँच बच्चे बैठे तो आपको नेशनल लिस्ट देखी जाएगी, जोनल लिस्ट देखी जाएगी। लेकिन अगर आपकी क्लास में से मान लीजिए पंद्रह बच्चे बैठते हैं तो एटलीस्ट तो क्या करेंगे वो क्लास टॉपर्स, मतलब जो जो फर्स्ट रैंक वाला बच्चा है वो ऑटोमेटिक सेकंड स्टेज के लिए क्वालिफाई हो जाएगा, रिस्पेक्टिव उसके कितने भी नंबर आए थे, ठीक है। और जो students class one and to से होते हैं उनके लिए सेकंड स्टेज नहीं होती है, उनकी फर्स्ट स्टेज की बेसिस पे ही उनको अवार्ड दे दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं NSO के बारे में। तो NSO के बारे में number of question third and fourth में साइंस के थर्टी Questions होते हैं, अचीवर सेक्शन होता है तो टोटल क्वेश्चन होते हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन। फिफ्थ और 10th की अगर बात करते हैं तो पचास क्वेश्चन होते हैं, फोर्टी फाइव Questions नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, पाँच क्वेश्चन अचीवर क्वेश्चन होते हैं। इलेवन एंड ट्वेल्थ की बात करते हैं तो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, अचीवर क्वेश्चन सेक्शन जो होता है पाँच क्वेश्चन होते हैं, मैथ्स एंड बायोलॉजी के ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं। तो जो मैथ्स वाला बच्चा है वो Mathematics के क्वेश्चन अटेम्प्ट करेगा, जो बायो वाला बच्चा है वो बायो के क्वेश्चन अटेम्प्ट करेगा। रिवार्ड्स की बात कर लेते हैं, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फर्स्ट अवार्ड है, कैश प्राइज है, प्लस गोल्ड मेडल है, प्लस सर्टिफिकेट्स है। सेकंड प्राइज है पच्चीस हज़ार रुपये का, थर्ड प्राइज है टेन थाउजेंड रुपीज़ का। जोनल लेवल पे जोनल लेवल पे बहुत सारे अवार्ड्स हैं। फ़र्स्ट प्राइज है फाइव थाउज़ेंड ईच, ये नंबर ऑफ़ 260 अवार्ड्स हैं। फिर सेकंड रैंक पे 2500 ईच, ये कुछ 260 अवार्ड्स है। फिर थर्ड रैंक पे थाउज़ेंड रुपीज़ ईच, ये 260 अवार्ड्स है। फिर फोर्थ से टेंथ, तो हर रैंक पे कुछ ना कुछ आपको मिलता है। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। जो SOF की डेट्स है, एनसीओ की जो डेट्स है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं एनसीओ की डेट्स की, तो अलग अलग डेट्स दी हुई है। तो पहली डेट है नवंबर, फिर दिसंबर। अभी कुछ एनएसओ की डेट्स कुछ स्कूल्स में एटीन अक्टूबर को हो रहा है, कुछ स्कूल्स में थर्ड नवंबर को होगा। तो डिफरेंट डिफरेंट डेट्स है, डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स के कैलेंडर को जो सूट करती है। तो जनरली हर एग्जाम की दो डिफरेंट डेट्स है, ताकि स्कूल अपने हिसाब से अपने कैलेंडर को देखते हुए डेट को चूज कर सके। सिलेबस एक एग्जाम्पल के तौर पे दिया हुआ है हमने सिलेबस की, ये मैथ्स का सिलेबस है क्लास सेवन का, ठीक है। और जनरली एक जो थंब रूल है वो थंब रूल है कि 60 परसेंट जो आता है वो करंट सिलेबस से आता है और 40 परसेंट जो आता है प्रीवियस सिलेबस आता है। बिकॉज अभी एकेडमिक सेशन पूरा नहीं हुआ है बच्चे का, बच्चे ने पूरी सेवन्थ क्लास नहीं पढ़ी है, अगर सेवन्थ क्लास में पढ़ रहा है तो 60 परसेंट जो पार्ट आएगा वो सेवन्थ क्लास में से आएगा और जो 40 परसेंट पार्ट जो आएगा वो क्लास सिक्स के सिलेबस में आएगा। एग्जाम्पल है, ठीक है। लेकिन जब इनका लेवल टू होता है, जब इनका लेवल टू होता है तो हंड्रेड परसेंट सिलेबस जो होता है वो उसी क्लास से आता है, ठीक है। और साथ ही साथ में जो क्वेश्चन अचीवर सेक्शन में आते हैं, जो कि एच ओ टीज मानते हैं या जिनको हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन मानते हैं, वो हमेशा करंट सिलेबस में आते हैं, ठीक है। अब हम थोड़ा सा एग्जाम के बारे में, अलग अलग एग्जाम के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे, समझेंगे। NCO national cyber olympiad single level का एग्जाम होता है, ठीक है। ये स्कूल में पार्टिसिपेट, इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। कंप्यूटर्स और आईटी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और इसमें भी अचीवर सेक्शन आता है। मीडियम सिर्फ इंग्लिश मीडियम में होता है, ठीक है। तो ये है नेशनल साइबर Olympiad. और SCIENCE OLYMPIAD हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। SCIENCE OLYMPIAD में जो वन टू लेकर ट्वेल्थ के बारे में होता है और अलग अलग टेस्ट पेपर की डेट्स होती है इसमें स्कूल के हिसाब से, और medium of the test is English, ठीक है। और हम नंबर ऑफ क्वेश्चन के बारे में भी बात कर चुके हैं इसमें। तो इसमें भी लॉजिकल रीजनिंग का एक सेक्शन है, फिर एक साइंस का सेक्शन है, फिर एक अचीवर सेक्शन है। Maths olympiad class one to twelfth के लिए होता है और इसमें चार सेक्शन है। मैथ्स Olympiad में चार सेक्शन है, आइए ये समझते हैं। इसमें लॉजिकल रीजनिंग का एक सेक्शन है, मैथमेटिकल रीजनिंग का एक सेक्शन है, फिर एवरीडे मैथमेटिक्स और फिर एक अचीवर सेक्शन है। तो ये चार सेक्शन होता है मैथ्स Olympiad में। और एग्जाम, सारे के सारे एग्जाम जो होते हैं वो स्कूल आवर्स के दौरान ही कंडक्ट कराए जाते हैं, ठीक है। इंटरनेशनल इंग्लिश Olympiad ये वन टू ट्वेल्थ के बच्चों के लिए होता है और इसमें भी अगर हम बात करते हैं तो तीन सेक्शन, चार, इसमें भी चार सेक्शन है, इसमें भी चार सेक्शन है और ये बच्चे के इंग्लिश को टेस्ट करने का काम करते हैं। तो ये section one word and structure knowledge, reading comprehension के ऊपर आता है, written expression and spoken expression and achiever section, इसके भी चार सेक्शन है और अलग अलग एग्जाम डेट्स पे होता है।
चलिए और आगे चलते हैं। फिर जनरल नॉलेज Olympiad भी होता है, जो जिसमें general awareness, current affairs, life skills, achiever section check किया जाता है। फिर इसके अलावा इंटरनेशनल सोशल स्टडीज Olympiad, ये सब Olympiad थोड़े से नए हैं तो ये सब Olympiads भी होते हैं। सैम्पल पेपर की अगर हम बात करें, बहुत से बच्चे इसके सैम्पल पेपर मांग रहे होते हैं, तो सैम्पल पेपर अगेन अगर आप Resonance PCCB का ऐप डाउनलोड करते हैं, आईफोन यूजर्स हैं, एंड्रॉइड एंड्रॉइड यूजर्स हैं, तो आपको Reso PCCB की ऐप डाउनलोड करेंगे आप, तो आपको इनके सैम्पल पेपर्स या P Y Qs, previous years papers, ये सब आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ये सब Previous Year के क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे Resonance PCCB की Reso PCCB की ऐप पे। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, बहुत से पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर ये एग्जाम की इन्फॉर्मेशन तो आपने दे दी, लेकिन इन एग्जाम के बारे में ज़्यादा डिटेल कहाँ से मिलेगी, कहाँ से बच्चा तैयारी कर सकता है, because school तो सिर्फ फॉर्म भरा रहा है, स्कूल के पास तो PYQs नहीं है, स्कूल के पास तो मॉक पेपर्स नहीं है, स्कूल के पास क्वेश्चन बैंक नहीं है, स्कूल के पास इसके लिए स्पेसिफिक स्टडी मटेरियल नहीं है, स्कूल के पास इसके लिए वीडियो लेक्चर्स नहीं है, तो उसके लिए आप हमारा CAREER CLUB ज्वाइन कर सकते हैं। और ये एक प्रोग्राम है CAREER CLUB, जिसको आप हमारे यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। इस CAREER CLUB जो फीस है सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ है, इसको आप हमारी वेबसाइट पर जाके PCCB Resonance की वेबसाइट पर जाके भी परचेस कर सकते हैं, या आप हमारी ऐप को डाउनलोड करके भी परचेस कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल। यहाँ पर सारे एग्जाम के बारे में मैंने ख्याल से मैंने आपको कवर कर दिया। Thank you.